मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज गुरु अर्जुन देव जी का एक शब्द लेने जा रहे हैं। गुरु अर्जुन देव जी का जन्म पंद्रह ईस्वी में हुआ और 1606 ईस्वी तक बड़े प्यारे शब्दों की रचना उन्होंने की। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, आनंद भया सुख पाया। संतों की ये बात बड़ी अद्भुत है और सांसारिक लोगों की दृष्टि से बड़ी विपरीत भी है। सांसारिक सोचता है कि पहले सुख सुविधा की सामग्री जमा कर लेंगे, साधन जुटा लेंगे, धन पैदा कर लेंगे तो एक दिन सुख हो जाएगा। यह कुछ ऐसा ही हुआ कि हम कहें कि पहले अंधेरा विदा हो जाएगा तो प्रकाश हो जाएगा, ऐसा होता नहीं। संत कहेंगे पहले आनंद पैदा करो, और जब आनंद पैदा होगा तो सुख तो आनंद सिंधु की तरंग है, लेकिन कैसे पैदा होगा? सुनो, आनंद भया सुख पाइया। तीन प्रकार के सुख होते हैं। एक तो भोग कह लो, जो लेने का जो सुख है वह भोग है, काम है। दूसरा देने का सुख है, वह प्रेम है। जब देने में तुम्हें मजा आए तो समझना प्रेम का सुख है। लेकिन एक सुख लेने और देने के पार है, वो होने का सुख है। जस्ट बीइंग, बस हो, अकारण आनंद है। वह जो अकारण सुख है उसको संतों ने आनंद कहा है, जिसको जो अनुभव की बात है। यह दर्शन से नहीं होगा, यह सोचने से नहीं होगा। जैसे तुम आनंद समाधि में जब आओगे, प्रफुल्लता को जानोगे, अकारण ताजगी को जानोगे, अकारण सुख को जानोगे, वही आनंद तत्व है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, आनंद भया सुख पाया, लेकिन कैसे? मिल गुरु गोविंदा। पहले तुम गुरु से मिलो और गुरु तुम्हें गोविंद का ज्ञान देगा, गोविंद का रहस्य देगा। उस गोविंद से जुड़ो, उस गोविंद के सुमिरन में जियो, उस गोविंद की समाधि में डूबो, फिर तुम्हें आनंद का बोध होता है। जिसके लिए Guru Nanak dev जी कहते हैं, एक ओंकार सत्यनाम, कर्ता पुरुष निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी स्वयंभम, ऐसा है गोविंद। लेकिन मिलेगा कैसे? गुरु प्रसाद। वह जो एक ओंकार सत्यनाम है, वह जो गोविंद है, वह गुरु के द्वारा मिलता है। उसी की ओर इशारा कर रहे हैं, मिल गुरु गोविंदा। गुरु से मिलो, गुरु से गोविंद का रहस्य जानो, गोविंद से नाता जोड़ो, और फिर तुम्हारे भीतर आनंद पैदा होगा। और आनंद पैदा होगा तो उसकी तरंग सुख है।
कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, जा तू मेरे वल है ता किया मोह छंदा। कहते हैं हे गोविंद, जब तू मेरे साथ है तो मैं क्यों किसी का मुहताज हूँ? जब परम धन मेरे साथ है तो छोटे मोटे धन के लिए, छोटे मोटे सुखों के लिए मैं किसी और का मुहताज क्यों हूँ? जिसके लिए गुरु अमरदास जी कहते हैं, सतगुरु होई दयाल ता नौ निधि पाइए। सतगुरु की कृपा हो जाए तुम पर तो नौ निधि मिल जाते हैं। कैसे मिल जाते हैं? जब नाम दे देता है तो नाम में समाकर, नाम के साथ ही गुरु तुम्हें नौ निधि दे देता है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, तुध सब किछु मैंने सौंपिया जा तेरा बंदा। हे गोविंद, मैंने अपना जीवन तुम्हें भेंट कर दिया, मैंने अपना सब कुछ तुम्हें समर्पित कर दिया। त्वदीयम वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयेत। सब तुम्हारा ही दिया हुआ है, ये ज़िंदगी तुम्हारी दी हुई है, ये हर सांस तुम्हारी दी हुई है, तो इसे मैंने तुमको चढ़ा दिया, मैंने स्वयं को तुम पर चढ़ा दिया। जिसके लिए संत रविदास कहते हैं, जाके राम जी धनी है ताके काहे की कमी है। राम जिसका है, परम धनी जिसका है, उसको किस बात की कमी हो सकती है भला? मनसा को नाथ मनोरथ पूर्वे, स्वयं इच्छाओं का नाथ हमारी इच्छा को जब पूरी कर रहा है, सुख निधान की कहाँ गिनी है। वहाँ सुख के खजानों के, सुखों की, आनंद की भला गिनती कौन कर सकता है? कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, लखमी तोटी न आवई खाई खर्च रहंदा। कहते हैं जब से गोविंद मिला है तब से आनंद ही आनंद है। खूब खाता हूँ, पीता हूँ, खूब खर्च करता हूँ, लेकिन फिर भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती, धन की कमी नहीं पड़ती है। जिसके लिए मीरा कहती है, मैंने राम रतन धन पायो, खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो। मैंने ऐसा राम रतन धन पा लिया है जिसको चोर कोई नहीं ले सकता, और कितना भी मैं खर्चने की कोशिश करूँ वो खर्च होता नहीं है, और प्रतिदिन वो सवाई बढ़ता चला जाता है। ऐसे नाम की पूंजी है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, लख चौरासी मेदनी सब सेव करंदा। हे गोविंद, मुझे पता है चौरासी लाख योनियों में जितने प्राणी हैं, जितने जीव हैं, सब तुम्हारी सेवा करते रहते हैं और सबका तुम पालन करते रहते हो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, जो सुख प्रभु गोविंद की सेवा सो सुख राज न लहिए। गोविंद की नौकरी करने में, गोविंद की चाकरी करने में जो मज़ा है वह राजपाट, धन दौलत में, शोहरत में, पद में, प्रतिष्ठा में नहीं है। हमारा धन माधव गोविंद धरणीधर, यह सार धन कहिए। कहते हैं कबीरदास की ये हमारा जो धन है ये तो गोविंद है, ये धरणीधर गोविंद ही हमारा असली धन है और यही सार धन है, यही असली धन है, क्योंकि ये आता तो है, ये जाता नहीं है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, एह वैरी मित्र सभे कितिया नह मंगही मंदा।
एक बार ये धन तुम्हें मिल जाए तो तुम्हारी बैरी भी तुम्हारे लिए अशुभ की मांग नहीं करते, अशुभ नहीं चाहते हैं। यह बैरी मित्र सब के दिया, मित्र तो नहीं चाहते हैं तुम्हारा अशुभ, यहाँ तक कि शत्रु भी तुम्हारा हित नहीं चाहते हैं। और लेखा कोई न पूछे जा हरि बख्शंदा, और कोई फिर कैफियत नहीं पूछता, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं मांगता, कोई तुमसे नहीं कहता कि तुमने कोई अपराध किया, कि कोई कर्मबंध तुम्हारे बने हैं। एक बार गोविंद तुम्हें क्षमा कर दे। और याद रखना, जब तुम समाधि में जाते हो, जब तुम सुमिरन में जीना शुरू करते हो, तो तुम्हारे सारे कर्म बंध नष्ट हो जाते हैं। कोई नहीं पूछता कि तुम्हारा पाप पुण्यों का हिसाब किताब क्या है। तुम्हारा खाता वही जल जाता है, जिस खाता में लेना भी लिखा है, देना भी लिखा है, पुण्य कर्म भी लिखे हैं और पाप कर्म भी लिखे हैं। लेकिन जैसे वही जल जाए तो लेना देना सब कुछ मिट जाता है। ऐसे ही जब समाधि की अगन में अपने आप को जला देते हो तो सारे कर्मबंध अच्छे हों कि बुरे हों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सब नष्ट हो जाते हैं और तुम गोविंद के साथ जुड़ जाते हो। कहते हैं सभ्य काज संवारिये जा तुद भावंदा। हे गोविंद, तुम सारे काज संवार लेते हो, जिस पर तुम रिझ जाते हो, जो तुम्हें भा जाता है उसका हर काम तुम खुद ही पूरा कर देते हो। इसको एक नए अंदाज में सुनो। हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। बस ये बात किसी तरह महसूस कर लो कि हम तो गोविंद की नौकरी करते हैं, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। एक तरह गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, हम चाकर गोविंद के, ठाकुर मेरा भारा। हम गोविंद की नौकरी करते हैं और मेरा बॉस गोविंद है। हम कॉस्मिक गवर्नमेंट के नौकर हैं, हम इस वैश्विक ब्रह्मांडीय सरकार के नौकर हैं और मेरा बॉस बड़ा वसंतदार है। जो भी करो, तुम पति की भूमिका में हो कि पत्नी की भूमिका में हो, तुम बेटे की भूमिका में हो कि कहीं दुकानदार की भूमिका में हो, कि सिपाही की भूमिका में हो कि किसान की भूमिका में, तुम जो कर्म करो करो, बस ऐसा भाव करके करो कि गोविंद ने हमको ये रोल दिया है, गोविंद ने हमको ये भूमिका सौंपी है और हम गोविंद की दी हुई भूमिका को अदा कर रहे हैं। और फिर तुम्हारे जीवन में एक ऐसी धन्यता आ जाती है जिसका कोई, कोई, कोई उसकी उपमा नहीं दी जा सकती। इसी को कहा जा रहा है, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। इस भाव में झूमते हुए मस्त होकर के जो भी करना है करो। कोई माला जपे कोई पूजा करे। कुछ लोग माला जपते हैं, जपने दो। कोई पूजा करते हैं, करने दो। कोई चा जाकर हिमालय तपस्या करे। कुछ लोग परमात्मा को खोजने के लिए हिमालय चले जाते हैं, तपस्या करते हैं, उनको करने दो। कोई चक्कर लगाता है गिरनार के। बहुत से लोग गिरनार पर्वत पर जाते हैं, अवघड़ जाते हैं, जैन जाते हैं, उनको जाने दो।
हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। कोई गीता पढ़े, कोई किताबां पढ़े। देखते हो परमात्मा को खोजने के लिए लोग क्या क्या करते हैं। कोई गीता पढ़ता है, कोई ग्रंथ पढ़ता है, कोई किताब पढ़ता है, कोई पुराण पढ़ता है, कोई बाइबिल पढ़ता है, कोई धम्मपद का पाठ करता है। करने दो। कोई गीता पढ़े, कोई किताबा पढ़े, कोई आसन में बैठा, कोई रहता खड़े, कोई खड़ेसरी हो गया है, कोई आसन मार करके बड़े गुमान से बैठा हुआ है, कोई आसन में बैठा, कोई रहता खड़े। हम तो जीते हैं सुमिरन में ओंकार के, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। एक ही काम करने लायक है कि ओंकार को जानो और उसके सुमिरन में जीना शुरू करो, उसकी अमृत वाणी में भीगना शुरू करो। हम तो जीते हैं सुमिरन में ओंकार के, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। सातवें आसमां पर किसी का खुदा, काशी में कोई काबा में करता सजदा। देखो मुसलमान भाई मानते हैं कि सातवें आसमान पर अर्श में खुदा रहता है और फर्श में काबा उसका घर है। मानने दो उनको, उस ढंग से जीने दो। सातवें आसमां पर किसी का खुदा, काशी में कोई काबा में करता सजदा। कोई काशी में जाके सजदा करता है, पूजा करता है, कोई काबा में जाकर के सजदा करता है। हमने दिल में बिछाया बिस्तर यार के, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। अपने भीतर निराकार में गोविंद का बिस्तर बिछा लेना है और उस सेज पर गोविंद को सुला लेना है। अपने होने का लेते निरंतर मजा, राजी रहते हैं जो भी हो उसकी रजा। हम उसकी रजा में राजी हो जाते हैं और ये बात ज़्यादा महत्वपूर्ण है। करते दीदार भीतर हम दिलदार के, हम तो चाकर हैं गोविंद सरकार के। वह गोविंद हमारे भीतर ही है और भीतर उसका दीदार करना है। भीतर जाओ, सुमिरन में परमात्मा के श्रव्य रूप को सुनो, परमात्मा के दृश्य रूप को देखो, उसके आलोक में जाओ, उसके आलोक से जुड़ो। ये सुमिरन और समाधि में जीना शुरू करो, फिर तो तुम्हारे जीवन में आनंद ही आनंद बरस जाता है और तुम भी गुरु अर्जुन देव जी के संग संग गा उठोगे। या आनंद भया सुख पाइया मिले गुरु गोविंदा। यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.